कि असलाम अलीकुन बेर स्टूडेंट हाव यू बेटा उमीत है आप सब बाहरों अफियत होंगे बेटा आज का जो हम टॉपिक करेंगे वह लेक्षर नबर नाइन का होगा और चैप्टर नबर थ्री है और उस चैप्टर का नेम है डेटा कम्यूनिकेशन हमने लास्ट लेक्षर के अंदर गाइडिड और अंगाइडिड मीडिया की डेफिनिशन पड़ी थी आज किस लेक्षर के अंदर हम देखेंगे गाइडिड मीडिया क्या होता है और उसकी जो टाइप्स थी उसकी एक्जेम्पल सी वह कौन-कौन थी उसको डिस्क्राइब करे सब्सक्राइब. कहते हैं some examples of bounded media for communication are as follows हमारे पास कौन-कौन सी bounded media की examples है वो है twisted pair cable है coaxial cable है और fiber optics cable है आज इन तीनों cables को हम discuss करते हैं detail के साथ twisted pair cable twisted pair cable is used in local area network पहली बात हो यह कि यह LAN के अंदर use की जाती है local area network के अंदर use की जाती है to connect computers computers को connect करने के लिए and other devices और दूसरी devices को भी add करने के लिए connect करने के लिए जैसे printer हो गया यह scanner हो गया twisted pair consists of a pair of copper wires इसके अंदर जो copper wires का pair होता है the pair of wire is covered by plastic insulation जो हमारे पास copper wire का pair होता है उसको cover किया गया होता है plastic insulation के साथ plastic cover के साथ and is twisted together और उसको आपस में twist कर दिया गया होता है twisted of wire protects them from interference by external electromagnetic waves इनको twist करने का मक्सद यह है कि बाहर से जो electromagnetic waves होती है वो wire को disturb ना करें आएं इसकी example को देखते हैं हम है बैटा यह देखें मारे पास यह मारे पास एक cable है एक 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 और एक यह मारे पास चार पेर हैं हर पेर के अंदर दो वायर्स हैं अगर हम इस एक वायर को देखें तो इसके सबसे अंदर जो है वो copper की wire होगी copper के उपर है जो blue color का और उपर cover चड़ा वाए यह हमारे पास इंसुलेशन होती है यह plasticận होती है सब से अंदर copper की wire उसके उपर plastic का cover उस plastic cover के उपर फिर यह वाला plastic का cover यह सारे cover जिसकी यूश की जाते हैं थाकette हमारे पासacc जो в realmisť ना होता है प्लस्टिक का वो यूस करते हैं इसके एक सिर्सक्राइबmonth के फाइदे के इसके इन इंट्रोंसमिशन वीडियम कफी सस्दें हम लिए अशांनी को साथ इसके और यह इसी उठी किष़ करना से नेटवर्ग बनाना काफी इसान होता है इसका एक थोड़ा सा नुपसान है वो यह के सिर्फ यह शौर्ट डिस्टेंस के लिए यूज की जाती है हंड़र्ड मीटर से ज्यादा हम इस वायर को यूज नहीं कर सकते जी बैठाजी दूसरी केबल है हमारे पास कोएक्सर केबल एक चीज़ बताना बूल गया यह जो हम इंटरनेट Vergleich यूज करते हैं मोस्ली जो गर के अंदर डियेसल केबल आई होती कोपर मैश कोपर मैश जो हमारे पास इंसुलेटेट कौपर कवर होता है उसको cover किया गया होता है किसके साथ copper mesh के साथ copper की जाली होती है The mesh protects the data signals from interference by external electromagnetic wave External electromagnetic wave से बचाने के लिए उस copper mesh को यूज़ किया जाता है Coexil cable contains 422 coexil units called tubes इस coexil cable के अंदर 4 से लेके 22 तक units होते हैं जिनको हम tubes का नाम देते हैं Coexil cable are used by cable TV network and telephone companies telephone companies वगरा के लिए नदर इसको यूज़ किया जाता है या TV cable network जो उसको यूज़ कर पने है इसको पीटा दरा गोर से देखिएगा यह हमारे पास सबसे पहले आ गया copper wire ठीक है इसके उपर यह जो white color का है यह हमारे पास insulating material आ जाता है insulation चड़ी होती है इसके उपर यह इसके उपर जो आ रहा है नदर ही है इस तरह कि हमारे पास एक copper mesh होती है copper की जाली होती है और इस mesh को cover करने के लिए यह हमारे पास black color का insulating material जड़ा होता है और यह वाला material काफी hard होता है ताके wire को किसी भी किसी किसे भी किसम के damage से बचाया जा सके इसकी characteristics देखते है बेटा it is more expensive transmission medium than twisted pair twisted pair की निस्पद यह बहुत ज्यादा costly है it provides higher data transfer rate than twisted pair cable इसके अंदर जो data का transfer rate है वो ज्यादा है as compared to twisted pair cable it can be installed very easily इसको भी install करना काफी आसान है और इसकी example को उनसी है cable TV network जी बेटा तीसरी और आखरी जा हमारे पास guided और bounded video की example है fiber optics cable काफी interesting cable है यह वाली इसको भी दरा गोर से सुनिएगा fiber optic cable transmit data as pulses of light through the tubes of gloss दो चीज़े इसके दे coffee interesting है पहली यह पहली जो दो wires पड़ी उसके अंदर जिसके अंदर data transfer होता है वो wire copper की होती है ठीक है और उसके अंदर data transfer होता है वो हमने पढ़ा था analog method के थूँ हो रहा होता है इसके अंदर जो दोचते नहीं है वो यह हैं कि इसके अंदर जो कॉप इसके अंदर जो सबसे अंदर वाली है wire वो ग्लास की है शीशे की होती है और उसके अंदर data transfer होता है वो in the shape of light होता है दो चीज़ें दो डिफनेट हैं पहला जो इसके अंदर सबसे जो पहले copper की होती दूसरी wires के अंदर इसके अंदर वो चीज़ शीशे की होती है और दूसरा इसके अंदर data transfer होता है वो in the shape of light होता है एक टिपिकल फाइब्र आप्टिक कंसिस्ट आफ वेरी नेरो स्ट्रेंड ऑफ ग्लास कॉल्ड कोर फैब्र आप्टिक के अंदर जो कोर होता है जो मैंने आ जिस तरह आप कह सकते हो बारीक सी ग्लास का पाइप सा होता है जिसके अंदर data transfer होता है शीशे का the strain or thin like human hair कितना बारीक होता है यह इनसानी बाँ वह कितना बारीक होता है फितिस कंदनी कोर इस सैंटर ऑफ दा फाइबर फाइबर वेर लायट रेवल्स यह कोर जो है वह चीज़ा है जो शीशे की ली, और उसी पहिंधर जो ऑन्हें है वो light travel होती है, मतलब अब यह समझो कि यह हमारे पास एक cable है, यह हमारे पास core है, जिसके अंदर light transfer होती है, इन्दी speed of light data जोंसा है, वो transfer होता है, और data कैसे transfer होता है, light की shape में transfer होता है, there is a concentric layer of glass around the core, अब हमारे पास यह जो हमारे पास core है, मतलब यहां से जो data गुदर रहा है, इस core को cover करने के लिए, हमारे पास उपर एक cover चड़ा होता है, वो भी हमारे पास glass का ही होता है, जैसे यह example है, यह हमारे पास सारी की सारी cores है, इस core के उपर जो cover चड़ा होगा, वो कौन सा होगा, glass का होगा, और उसका नाम क्या है, उसको हम नाम देते हैं, cladding का, जो core है, वो भी glass का है, जो उसके उपर cover चड़ा होगा है, जिसको cladding का आ जा रहा है, वो भी glass की है, इट reflects the light back into the core, उसका काम यह है, क्योंकि light transfer होनी है इसके अंदर, जब light transfer हो रही है, तो हो सकता है, कोई light जो उसकी है, वो reflect हो जाए, जब वो reflect होके, उपर दोबारा आएगी, उस core से बाहर निकलने की कोशिश करेगी, तो cladding उसको रोके गई और उसको reflect करेगी वापस उसी core के अंदर, ताकि उसी core में से ही, उसी wire में से ही data transfer हो, उस wire से बाहर जो उसकी है, वो light बाहर ना निकल सके, The cladding has a protective cover of plastic called jacket, इसकी उपर जो हमारे पास cover नदर आ रहा है, इसको नाम दिये जाता है, जैकिट का, और ये कौन सा किस चीज़ का होता है, ये plastic का बना होता है, core जो उसके उपर jacket चड़ी होती है, वो होती है, प्लास्टिक की, and important practices of fiber optic is reflection, कह रहा है जो fiber optic की जो main हो भी है, वो है reflection, और reflection क्या होता है, reflection is the characteristic of material, to either pass or reflect light, reflection जो उसी है, वो physics की एक term है, physics के अंदर light की, उसका काम क्या है, वो ये बताता है कि उस material में से यहां तो light गुजर जाएगी, ठीक है, और यहां light जो उसी है, वो reflect हो जाएगी, reflect का मतलब यह होता है, for example, यह दो हमारे पास material है, यहां से टकरा के, ऐसे वापस, यहां से टकरा के, ऐसे वापस, इस चीज़ को हम reflection का नाम देते हैं, और यह यूज कहां पे की जाती है, जी fiber optics, most telephone companies, telephone companies इसको यूज करती है, है, ISPs, मतलब internet service provider, मतलब वो companies जो internet की service provide करती है, जैसे zonk है, jazz है, यह सारी, and table TV, cable TV operators are using fiber optics in their networks, जो मारे पास cable TV networks वाले हैं, ISPs हैं, यह telephone companies हैं, वो सारी fiber optics cable को use करती है, advantages कौन-कौन से हैं जी, fiber optics के, fiber optic network works at very high speed, fiber optic की, जो speed है, वो काफी ज्यादा तेज होती है, the information carrying capacity of fiber optic is very high, इसकंदर जो data की transfer speed है, वो काफी तेज है, data की capacity जो उनसी है, काफी काफी तेज है, fiber optic is lighter and smaller in size fiber optics, जो उनसी है, वो size में जो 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 सिय है, small होती है, और hulky होती है, it is more secure and reliable form of data, transmission काफी secure, it is not affected by electromagnetic waves, के अंदर electromagnetic waves जो उनसी है, वो effect इसको नहीं करती, disadvantage कोन से है, it is difficult to install, इसको install करना बोहत मुश्किल है, इसको बनाना, इसको लगाना, attach करना बोहत मुश्किल है, it is expensive, और बेटा, ये costly बहुत ज्यादा होती है, जी बेटा, अब हम चो, दूसरा topic है हमारा, वो है, unguided media क्या होती है, और उसकी types कोन सी है, unguided media का हम पहले पढ़ चुके हैं, कि ऐसा media, जिसके अंदर हमें wire की जरुरत नहीं पढ़ती हैं, हम signals या air के थुरू, हम data की transmission करते हैं, हमारे पास तीन types हाती हैं, unguided media की, कौन-कौन सी हैं, सबसे पहले है microwave, दूसरा है communication satellite, और तीसरा है mobile communication, इन तीनों को हम study करके देखते हैं, सबसे पहले बटा microwaves, microwaves are radio waves, एक ऐसी radio waves हैं, that are used to provide high speed transmission, जिनका मकसद क्या है कि data की transmission जो स्पीड अप हो, मतलब signals के थुरू data transfer करना है, wire की जूरत नहीं है इनके अंदर, यह बाज यहन में रखियेगा, but both voice and data can be transmitted through microwave, और data दोनों transfer किये जा सकते हैं, microwaves के through, data is transmitted through the air, from one microwave station to the other, similar to radio signals, मतलब एक microwave station बना हुआ है, एक यहां पे है, एक यहीं, दूर बना हुआ है, तो जाटा की जो transmission होती है, वो एक microwave station से दूसरे microwave station की तरफ होती है, आगे जागे देखते हैं, सारा clear हो जाएगा भी, microwave using line of side transmission, line of side का मतलब होता है, अगर for example, हम सीधा देख रहे हैं, तो हमारी नज़र का focus भी जो उनसा है, वो सीधा होता है, अगर हम right side पे देख रहे हैं, तो हमारी नज़र का focus भी right side पे होता है, मतलब straight line के अंदर नज़र आ रहा होता है, mostly, यही बात है कि जो data transfer होगा, वो एक सीधी लाइन के अंदर होगा अगर एक्जेंपल में आगा जाए तो यह भी देख давай कि अंदर की ट्रॉंस्विशन हो रही है कि इस अfahrशा इसका मतलब यह है कि जो सिगनल्स है स्ट्रीट पाथ के अंदर ट्रांसफ्बर होंगे एक सीधी यहां buildings के उपर install किये जाते है microwave station are placed within 20 to 30 miles to each other एक यह वाला tower जो है जिसको हम microwave station का नाम दे रहे हैं यह एक tower दूसरे tower से तकरीबन 20 से 30 मील के फासले पे होता है each station receive signal from the previous station हर station जो उनसे है वो पिछले वाले station से signal receive करता है और इसको next view पर transfer कर देता है in this way data transferred from one place to another इस तरह से क्या होता है कि एक tower दूसरे को data send करता है दूसरे वाला तीसरे को send करता है and so on and so on data की transmission होती रहती है in this way data transferred from one place to another there should be no building or mountains between microwave station बेठा इन stations के दिरम्यान कोई भी building या कोई भी mountain या जिसको हम पहाड कहते हैं वो दूम्यान में नहीं आने चाहिए अगर वो दूम्यान में आएंगे तो data की disturbance हो जाएगी signals की मैटा यहां तक clear हो गया समझागी है बात की मतलब कुछ towers लगे हैं हर एक tower ने दूसरे tower को data send करना है at last उस location तक पहुँझाएंगे जहां पे हमारा data पहुँचना है दूसरे नवर हमारे पास आता है communication satellite मतलब satellite के तुरू हमारी communication कैसे होगी communication satellites are used in wireless communication exactly मतलब wireless communication के दर satellite communication यूज़ की जाती है over long distance बहुत जैदा long distance है अगर हमारे पास वहां पे communication uses the satellite and earth-based stations इसके अंदर दो चीज़ें होती है एक satellite होते हैं और दूसरा earth-based station होते हैं जिनको हम earth station का नाम भी देते हैं the satellites are placed around the globe about 22,300 miles above the earth मतलब जमीन जो हमारे पास है जो earth है पूरी जो इसको हम globe का नाम देते हैं उससे तकरीबन 22,300 मील दूर satellites होते हैं a satellite receive microwave signal from earth-based station जमीन से microwave signal send किये जाते हैं satellites को it amplifies the signal and read more transmit back to the different earth-based station तो satellite लिया करता है उन signals को boost up करता है उनकी उनको दुबारा से boost up किया जाता है उनकी power complete किया जाती है उसको दुबारा जमीन के दूसरे हिससे पे send कर दिया जाता है the transmission from earth station to satellite जमीन से अगर हम satellite पे data send करते हैं तो उसको नाम दिया जाता है up link का अगर satellite से जमीन पे बेजा जाएगा तो उसको नाम दिया जाएगा down link का ये देखें बेटा ये हमारे पास ये earth है earth से ये सारे उपर satellites है अब होता कुछ इस तरह से है हर satellite ने जमीन का कुछ area cover किया होता है for example इसने इतना cover किया हुआ इसने इतना cover किया हुआ इसने इतना cover किया हुआ इसने इतने वाला cover किया हुआ यानि कि हर satellite ने जमीन का कुछ इससा cover किया गया है अब इसे होगा क्या अगर यहां से data उठाया गया और उसने send करना है यहां पे इस जगा पे तो क्या करेगा यह satellite send करेगा इसको जब यह इसको send करेगा तो अपने नीचे Earth Station को data send करेगा, मतलब satellite से data जमीन पर जाएगा जिसको हमने down link का नाम दिया यहां पे data आएगा और तो नीचे जहां पे जिसने इसको यूज करना होगा वो इसको यूज कर लेगा फिर बता रहा हूं अगर डेटा यहां से सेंड होना है यहां पे सेंड होना है जो इस सैटलाइट के अंडर है तो होगा कुछ इस तरह से यहां से दमीन से डेटा वेज़ा जाएगा इसको यह आ सब्सक्राइब करते हैं एक ही वक्त में ट्रांसफर किया जा सकता है सट्लाइट कम्यूनिकेशन के थ्रू डिसड्वांटिज इसका क्या है इस जाट बैड वैदर कैंस्वियली एफेक्ट दा क्वालिटी आफ सैटलाइट ट्रांसमिशन के जो मोसम अगर हराब है तो वो हमारी सैटलाइट कम्यूनिकेशन के डेटा को बहुत बुरी तरह से मतासिर कर सकता है बेटा इसकी बहुत ही अच्छी एक्जेमपल यह है कि जब मैच अस्ट्रेलिया के अंदर हो रहा होता है लेकिन हम पाकिस्तान में बैठके मैच देख रहे होते हैं यह सारा जो ट्रांसफर किया जाता है मैच दिखाया जा रहा है इस्ट्रेलिया से यहां पर वो सैटलाइट कम्यूनिकेशन के थ्रू ही दिखाया जा रहा होता है लाउसट वाला टोपिक बेटा मुबाईल कम्यूनिकेशन सबसे असल्सां मूबाईल कम्यूकशन इदक है रेडियो बेसे नेटवर्या रेडियो बेसे च्रूर इसके अंदर ।ो औरanse और कंप्यूटर मों को data send भी किया जा सकता है और उन से data receive भी गिया जा सकता है इस widely used all over the world और ये वाला जो मारे बास communication network है ये पूरी दुनिया के अंदर कहीं भी use किया जा रहा होता है और जा रहा है जी बेटा